सुप्रभाद मेरे प्यारे बच्चों, आज हम करेंगे आदर्ष पठन पाठ दो शेखी बाज मक्षी का मैं पढ़िएंगी पहले और आप मैं के बाद अच्छे से दोहराएंगे तो चलिए शुरू करते हैं अपना आदर्ष पठन पाठ दो शेखी बाज मक्षी एक था जंगल उस जंगल में एक शेर भोजन करके आराम कर रहा था इतने में एक मक्षी उरती उरती वहां आप भची शेर ने दो तीन दिनों से स्ना नहीं किया था इसलिए मक्षी शेर के कान के एक दम पास भिन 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 करने लगी शेर को बहुत मुश्किल से नींद आई थी, उसने पंजा उठाया, मक्ही उड़ गई, लेकिन फिर से शेर के कान के पास भिन-भिन शुरू हो गई, अब शेर को गुसा आया, वैधारा, अरे मक्ही, दूर हट, वरना तुझे अभी जान से मार डालूंगा, मक्ही ने धीरे से कहा, ची-ची, जंगल के राजा के मुह से ऐसी भाशा, तहीं शुभा देती है, शेर का गुसा बढ़ वेया, उसने कहा, एक तो मुझे सोने नहीं देती, उपर से मेरे सामने जवाब देती है, चुप हो जा, वरना अभी, मक्ही बूली, वरना क्या कर लोगे, मैं क्या तुमसे डड़ जाऊंगी, मैं तुमसे भी लड़ सकती हूँ, हिम्मत हो, तो आजाओ, शेर आग बबुला हो उठा, उसने कान के पास पंजा मारा, मक्ही तो उड़ गई, पर कान जरा छिल गया, मक्ही उड़कर शेर की नाख पर बैठी, तो उसने मक्ही को फिर पंजा मारा, मक्ही उड़ गई, अपकी बार शेर की नाख छिल गई, मक्ही कभी शेर के माथे पर बैठती, कभी गाल पर, तो कभी गर्दन पर, शेर पंजा मारता जाता और खुद को घायल करता जाता मक्ही तो फट से उड़ जाती अंत में शेर उप गया ठक गया मैं बोला मक्ही बहन अब मुझे छोड़ो मैं हारा और तुम जीती बस मक्ही घमंड में चूर होकर उड़ती उड़ती आगे बढ़ी सामने एक हाथी मिला मक्ही ने कहा अरे हाथी मुझे प्रणाम कर मैंने जंगल के राजा शेर को हराया है इसलिए जंगल में अब मेरा राज चलेगा हाथी ने सूचा इस पागल मक्ही से बहस करने में समय कौन बरबात करे हाथी ने सोंड उपर उठा कर मखी को प्रणाम किया और आगे बढ़ गया सामने से आ रही लोमडी ने यह सब देखा लोमडी मंद मंद मुस्कुराने लगी इतने में मखी ने लोमडी से कहा एरे ओ लोमडी चल मुझे प्रणाम कर मैंने जंगल के राजा, शेर और विशाल का एहां थी को भी हरा दिया है। लोमणी ने उसे प्रणाम किया। फिर धीरे से बूली धन्य हो मक्हीरानी, धन्य हो। धन्य है आपका जीवन और धन्य है आपके माता पिता। लेकिन मक्हीरानी उधर वे मक्डी दिखाई दे रही है न, वे आपको गाली दे रही थी। उसकी जरा खबर लो न, यह सुनकर मक्ही गुसल से लाल हो थी। मक्ही बुली इस मक्डी को तो मैं चिटकी बजाते खतम कर देती हूं। यह कहते हुए मक्ही मक्डी की तरफ छपती और मक्डी के जाले में फस गई। मक्ही जाले से छूटने की जयों-जयों कोशिश करती गई, त्यों-त्यों और भी अधे फसती गई। अंत में वे ठक गई, हार गई। यह देखकर लोमडी मंद मंद मस्कुराती हुई, वहां से चलती बनी। ऑर गई, वहलद पार गई। झाले से प्रफ द कलוא लोमा करती हुई ी नग непेलrying रहां प्रफ याई, ऑार गदमा, ऐा गई। क耐वार थम मान डद आः से ताल, जो म एवार फवार्हां वार्पत्रू